आत्मा में अनन्त शक्ति है। swami vivekananda इसके बारे में कहते हैं कि वास्तव में कभी किसी व्यक्ति ने किसी दूसरे को नहीं सिखाया। हम में से प्रत्येक को अपने आप को सिखाना होगा। बाहर के गुरु तो केवल सुझाव या प्रेरणा देने वाले कारण मात्र हैं, जो हमारे अंतःस्थ गुरु को सब विषयों का मर्म समझने के लिए उद्बोधित कर देते हैं। तब फिर सब बातें हमारे ही अनुभव और विचार की शक्ति के द्वारा स्पष्ट हो जाएगी और हम अपनी आत्मा में उनकी अनुभूति करने लगेंगे। वह समूचा विशाल बट वृक्ष जो आज कई एकड़ जमीन घेरे हुए है, उस छोटे से बीज में था जो शायद सरसों दाने के अष्टमान से बड़ा नहीं था। वह सारी शक्ति उस बीज में निबद्ध थी। हम जानते हैं कि विशाल बुद्धि एक छोटे से जीवाणु कोश में सिमटी हुई रहती है। यह भले ही एक पहेली सा प्रतीत हो, पर है यह सत्य। हम में से हर कोई एक जीवाणु कोश से उत्पन्न हुआ है और हमारी सारी शक्तियां उसी में सिकुड़ी हुई थी। तुम यह नहीं कह सकते कि वे खाद्यान्न से उत्पन्न हुई है, क्योंकि यदि तुम अन्न का एक पर्वत भी खड़ा कर दो तो क्या उसमें से कोई शक्ति प्रकट होगी?
शक्ति वही थी, भले ही वह अव्यक्त या प्रसुप्त रही हो, पर थी वही। उसी तरह मनुष्य की आत्मा में अनंत शक्ति निहित है, चाहे वह यह जानता हो या न जानता हो। इसको जानना, इसका बोध होना ही इसका प्रकट होना है। जय मां काली।